कि आज एक मन की बात में करने जा रहा हूं आप सबसे कुछ दिनों पहले मेरे एक साथे ने बताया था कि वह बाली नगर के रोड़ पे कुछ छोटे बच्चे नशा करते हैं कि एक नहीं दो नहीं टीम बार मुझे संदेश मिला था लेकिन किसी के कहने सुनने पर हम जो भी बात करें उस पर हम कैसे वरुसा करें तो आज जब मैं ऑफिस से आ रहा था तो मैंने अपने आखों से देखा कि पांच बच्चे कुछ जलाते हुए ऐसे मूं में कुछ चीज तो मुझे उस बात की तार कुछ दिनों पहले हुई बात से जुड़ी भी नज़र आई तो मैंने तुरंत वहां पर फेस्बुक पर लाई वीडियो शुरू किया और उन बच्चों की खरकत उसमें कैद करने की कोशिश की लेकिन बच्चे इतने स्मार्ट थे कि उनके पास कोई चीज नहीं मिनीं बट दो बच्चों के से पास मैज बॉक्स में और उनके बातों से यह बटा चला है कि लगबक सारे बच्चों के पास मैज बॉक्स थी लेकिन दो जन ने उसको कबूल किया और दो जन ने अपनी मैजबॉक्स मुझे दी जब मैंने पूछा यह मैजबॉक्स क्यूं चलिए तो बता रहे थे कि यह पॉपकॉर्ण बनाने का कुछ करते हैं बड़ यह बच्चे यही पड़ोस में बसई में रहते हैं और वह स्कूल में जाते हैं सरोदय कन्या स्कूल विद्याले में जाते हैं तो मैंने जब उनसे बातशीत की तो मुझे यह पता चला है कि यह बच्चे बीड़ी पी रहे थे वहां के जो पंडी जी है उस मंदिर के उन्होंने यह बताया कि यह बच्चे बीड़ी पी रहे थे और ऐसे से पहले दो-तीन बार मुझे पहले से पता चल गया था तो मैंने उनको एक समझ दी कि बच्चों ऐसा मत करो मैंने तो उस समय मास्क पहना था जब मैं रास्ते से घर आ रहा था क्योंकि दिल्ली की हवा इतनी अच्छी नहीं है बड़ों के लिए बुजर्बों के लिए और भी रहे तो यह पड़ी चिंता का विश्य है तो इस बारे में मैं कभी लाइब वीडियो बनाने वाला था नहीं मुझे लगता था इसको टाइम आएगा कभी तब मैं उसके बारे में बात करूंगा बटा जो बात मैं अपने आखों से देखी और मैं कुछ और बात आप पड़ेगा और रास्ते पर पहले हमें चलना पड़ेगा जब हम उस रास्ते पर आगे निकलेंगे जब नई पीड़ी हमें उस रास्ते पर चलते हुए देखेगी तो वह भी इस मार्ग पर आगे चलेगी बस हम यह बोलेंगे कि बच्चे नशा करते हैं घरवाले ध्यान न को सुधारने में बहुत ज्यादा समय चला जाता है तो मेरे आपके आपके सामने मेरे पांच जीता जाकते उदारने जहां पर आप शायद मुझे जानते होंगे मैं कंपोस्टिंग हर दिन करता हूं पिछले दस मेनों से कर रहा हूं और पिछले लगबख छे मेने से मेरे साथ कुछ साथ ही जुड़े हुए है अब वो लोवर एकोनोमी क्लास से आते हैं जिनकी घर के आमदनी कुछ खास नहीं है वो दो बच्चे कंप 20 साल से भी उम्र में कम है दोनों जॉब करते हैं तो वो रोज मेरे घर में शाम को गया। सबसे महतोपूर्ण समय 24 गंटों में से तीन से चार गंटे मेरे साथ इस काम में बिताते हैं तो अगर हम गलत छीजों में जाने से उ실ने से रोखे तो न考 को गलत चीजों में का समय बरबाद नहीं होगा और उनको सुधारने से सुधारने में व टाइम जाए गा उसमें हमारी एनरजी उनको इस तरह से रोके तो उनको गलत चीजों में उनका समय बरबाद नहीं होगा और उनको सुधारने से सुधारने में जो टाइम जाएगा उसमें हमारी समय उसमें हमारी एनरजी सब कुछ बचेगी मैं आपको जीता जाकता उधारन देता हूँ यह विकास यह सरोदय कन्या विद्याले में सरोदय कन्या विद्याले में क्लीनिंग का जॉब करते हैं इनकी उमर कितनी आपकी उमर बताई आप इनकी उमरे 22 साल तो यह हर रोज मेरे घर पर आके यह देख आप जो देख रहे होंगे यह कंपोस्टिंग फेलाते हैं फिर हम इसको दुबारा उस बॉक् कि यह है अनिल्फ कि यह अनिल्फ क्या कर रहें आप ध्यान दीजिए एक बॉक्स है बॉक्स के अंदर यह कंपोस्टिंग को मिक्स कर रहे है ताकि इसकी गर्मी को हम बैलेंस कर सके आपकी उमर कितनी है 19 साल तो यह दो युवा मेरे साथ हर रोज तीन से चार घंटे अपने जवानी का महत्वपूर्ण समय मेरे साथ देते हैं तो अगर यह गलत संगत में गलत चीजों में फसेंगे ही नहीं तो उनको सुदारने के हमारा टाइम बच जाएगा अब यह जो लड़का है इसको देखी यह कार्थिक यह मेरे साथी के हमारे मे रिलेट्व है तो उनके पास यह आया है वह एक दिन देखने आया था कंपोस्टिंग और अपने मामा से बोलके यहां पर रोज आने की बात कर रहे हैं चुट्टियों के लिए दिल्ली तो यह काम क्या कर रहे है देखो इनके हाथ में मोबाइल और यह मोबाईल की लाइट स से इस बॉक्स में कुछ दिखा रहे हैं अब इस छोटे युवा को देखा आप कितने कौन से कख्षा में पढ़ते हो बता एड्स में आपके उम्र क्या है 14 यह 14 साल का लड़का हमारा महमान हमारा काम देखने आया है बटाप सोचो उसका इंट्रस्ट क्या है वह इसका इंट्रस्ट इसलिए है क्योंकि हम यह काम कर रहे हैं तो मैं आप से यहीं कहा था अगर हम युवाओं को अच्छा मार्ग दर्शन देना चाहते हैं तो पहले हम उसका मार्ग बनना पड़ेगा हमें उसके लिए रास्ता सीचना पड़ेगा उस रास्ते पर हमें चलना पड़ेगा हमें लगातार चलना पड़ेगा और ऐसा समय आएगा कि वह युवा खुद खुद आपके साथ अच्छे मार्ग पर चलेगा तो नशा करने वाले बच्च बच्चों को गलत संगत से बचाने के लिए उनके बाजू में अच्छी संगत होना जरूरी है हमारे नजर बच्चों पे कड़ी होनी चाहिए डाटने फटकारने के लिए नहीं वो क्या करते हैं क्यू करते हैं कैसे करते हैं उनको बदलने के लिए खुद को बदलना नशा यह सब्जेक्ट इसके उपर मैंने अभी कोई काम शुरू नहीं किया है जब यह कंपोस्टिंग सब्सक्राइब अच्छे मकाम पर पहुचेगा तब इस विशह में भी मैं अपनी जरूर कुछ योगदान देने का प्रयास करूंगा मैं आपको बस इतना कहना चाहता हूं कि यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद हम सारे यह जो दो युवा लड़के मेरे साथ हैं वह सुबह ड्यूटी में इनके जुबान से बुलवा रहा हूं यह सुबह साढ़े च्शे बज़े ड्यूटी पर जाते हैं और दोपेर में इनकी ड्यूटी खतम होती है फिर ह शाम को आते हैं मैं सुबह साथ बज़ा ओफिस के लिए निकलता हूं शाम को साथ बज़ा ओफिस से घर आता हूं उसके बाद यह कंपोस्टिंग हम करते हैं तो महनत हमें करनी पड़ेगी लगातार महनत करनी पड़ेगी और युवा पीडी का मार्ग हमें खुद बनाना पड़ेगा जब बनेगा तो युवा खुद बखुद उस रास्ते पर चलेगा किसी को डांट के किसी को फटकार दे के किसी को भला बुरा कहके पैरेंट्स के बारे म में गलत कहके उनके संगत के बारे में गलत कहने के बजाए रास्ता हमें खुद सीचना पड़ेगा तो धन्यवाद मैं यह बताना चाहता हूं कि पोस्टिंग का काम जो यह दो युवा मेरे साथ करें बाकी और सदस्य होते हैं आज बस दो युवा है क्योंकि कोई और बीजी है किसी काम में थैंक्यू सो मच